हम स Such आज हम सुरू कर ने जा रहे हैं यूनिट सेकिंड का पार्ड थर्ड ठीक है। पहला कुश्चन आपका दिया हुआ है पहला कुश्चन आपका क्या कह रहा है यूनिटी का हिंदी रूपांतरण है यूनिटी का हिंदी रूपांतरण क्या होता है अनेकता एकता परिशद या ब्योशा है ठीक है यूनिटी का जो हिंदी रूपांतरण है वो क्या होता है तो तो यहां पर जो क्या होती है एक्स्पोर्ड का हिंदी रूपांतरन है निर्यात सुल्क आपका क्या हो जाता है निर्यात सुल्क ड्यूटी एक्सपोर्ट ड्यूटी एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट मेंस होता है निर्याद और ड्यूटी मेंस होता है आपका सुल्क ठीक है तो ए अपसन हमारा क्या हो जाता है यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाता है ड्यूटी एक्ससाइड ड्यूटी का मतलब मैंने क्या ब बिल्कुरिश औसर यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है, b option अमारे, बिल्कुरिश औसर यहाँ पर हो जाएगा, ऐसे the next question के राए, duty state का हिन्दी रूपांतरण है, duty state का हिन्दी रूपांतरण क्या है, निर्याज सुल्क, उत्पादन सुल्क, सीमा सुल्क या, है संपति सोह के रहा है तो इस टेट का मतलब होता है संपतिि और 10 का मतलब की होगा सूल्क ठीक है तो यहां पर किसी ऑफ्षन आसका बिलकुल सही अंसर हो जाएगा centers 6호 जाता है एक सुचब्षस कह रहा है ट्यूटी डेध का पर बिलकुल राइट आंसर हो जाता है नेक्स्ट कुर्शन कहा रहा है ड्यूटी कस्टम को क्या कहेंगे तो निर्याज सुल्क कहेंगे उत्पादन सीमा या संपत्ति तो ड्यूटी कस्टम किसे कहते हैं कस्टम में सीमा ठीक है तो कस्टम ड्यूटी का मतलब सीमा सुल्क ड्यूरिंग दा प्लीजर ड्यूरिंग दा प्लीजर का मतलब क्या होगे राष्टपती परशाद महल महल यह राष्टपती परशाद ठीक है ड्यूरिंग दा प्लीजर तो इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है राष्टपती परिशाद परियंत ठीक है इसके अंदर आगे लगा लेंगे आप परियंत, राश्क्रपती, परियंत तो यहाँ पर जो option यह हो जाएगा आपका बिलकुल सही answer हो जाएगा, यहाँ से ही बोो यह यहां清imans पर विल ने पर मतलब का help Canada बहुस и यहां पर डाएगी तरहिक ना का अ कुने मतलब वर के आइब़ कर वहों डवी entire आइसे फिर्शन मेंस क्या होता है बसियत राजपत्र अधिपत्र या परिपत्र है र..? ड्ल्वाइड ड्ल्ल का मतलब हो जाएगा आपका बसियत झाल बिल बिल मेंस को होगी बसीयत और नेक्ट प्रिश्ट अपका कह रहा है कि अवाड का हिंदी रूपांत्रण है अवाड मीज का होता है अवाड क्या मतलब होता है पुर्षकार देना रद्द करना समलेतों आ या तो अवाड का मतलब क्या होता है, सभी को पता है, अवाड का मतलब होता है, पुर्षकार देना, यहां से कह रहा है, निम्न सब्दों के हिंदी परियाय बताने आपको, ठीक है, क्या बताना है, इन सभी सब्दों के हिंदी परियाय, तो यहां पर जो कह रहा है, यहां पर जो क ऐसा ही yours sincerely आपका भिष्वासपात्र, आपका सधभावी यह बास्तम में आपका, तो यहां पर सही answer क्या हो जाएगा? आपका सधभावी, ठीक है? आपका सधभावी यहां पर मिलकुल सही answer हो जाएगा यह से कहा रहा है, याज यह इसा ही चे Τर्यूली योर, सिवाष्ध में, विश्वास पुाथ्ट, शवाष्ध विश्वास पातर, आपका सदवाभी भास्थवाथ्ध में आपका ठीक है? तो 133 का कहा चाहरा है भास्थ में आपका, योर, लिवड परंस प्रॉ further भास्थ प्रॉर ओर विण आपका यहाँ पर जून का अर्थ बताना है आपको छेत्र, कुरकशेत्र, धर्मशेत्र या कर्मशेत्र तो जून मींस क्या होता है जून ठीक है जून किसके लिए कहते हैं है यहाँ जून कहते हैं छेत्र के लिए किसके लिए जोन कहते हैं छेत्र के लिए ऐसी कह रहा है वो राइट राइट मींस क्या होता है इसे बोलते है रिट जारी करना ठीक है यह रिट जारी किसके द्वारा की जाती है नियायले की द्वारा यह रिट जारी की जाती है तो इसे क्या बोलते है परमादेश आदेश कार परम आदेश ठीक है परम आदेश यसे बोलते है रेट को यह पर बर्किंग प्लान इसे क्या बोलते है कार्य योजना करम योजना धर्म योजना या भ्रमड योजना तो बर्किंग जो प्लान होता है उसे बोलते है कार्य योजना ठीक है बर्किंग प्लान को क्या बोलते है का प्रत्यारण का मतलब पैसे निकालना ठीक है बिट्रोल मतलब पैसे निकालने के लिए प्रत्यारण बिट्नेस बिट्नेस कौन होता है बिट्नेस किसे कहते है चेता बनी को गवा को प्रत्यारण को या अच्छा पत्र को तो यहाँ पर बिट्नेस किसका हो जाएगा बिट्नेस मेंस हो जाएगा आपका गवा ठीक है विटनेस कौन होता है गवा ऐसे बार्णिंग का पूछा है उन्होंने चेता बनी गवा पत्यारान या अच्छा पत्र तो आप सभी को पता है बार्णिंग मींस क्या होता है चेता बनी ऐसे बार्ड मींस क्या होता है पाल ले अधिपत्र मेंस क्या होगा बिद मतलब साथ में रिस्पेक्ट मानी सम्मान तो यहां पर क्या हो जाएगा आपका सम्मान के साथ बिद रिस्पेक्ट मेंस सम्मान के साथ यहाँ पर कहा रहा है कि बाउचर का क्या होगा हिंदी रूपांतर ठीक है बाउचर मतलब बाउचर मींस क्या हो जाता है आपका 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 बाउचर मींस क्या हो जाता है स्वैच्छिक अनेच्छिक एच्छिक या दंडात्मक यहां पर कहा रहा है बॉलेंटरी का मतलब क्या होता है तो बॉलेंटरी जो होता है वो होता है स्वैच्छिक अपनी इच्छा से ठीक है बॉलेंटरी मतलब स्वैच्छिक और यह कहते है बैली बैडी केटिव बैडी केटिव मतलब दंडात्मक, बलात्मक, धनात्मक या रिनात्मक बैडी केटिव मींस होता है आपका दंडात्मक क्या होता है आपका दंडात्मक बैडी केटिव मींस दंडात्मक नेक्स प्रेशन कहा रहा है बीटो बीटो का मतलब क्या होता है ठीक है तो बीटो जो होता है आपका विसेस अधिकार होता है सामानी अधिकार अधिकार या उत्तर अधिकारी बीटो जो होता है वो होता है बास्ता में आपका विसेस अधिकार ठीक है बीटो आपका क्या होता है विसेस अधिकार ऐसे क्या होता है आपका मूल्यांकन तो यहां पर जो सही ढाश्य हो जाएगा ऊपका ए ओ dirty पूछाए आपसे कि बैरिफाइड का अर्थ क्या होता है हिंदी में सत्यापन सत्यापित सत्यापित बैरिफाइड मींस होता है आपका सत्यापित ठीक है अन्डर ट्राईल अन्डर ट्राईल विचार अदिक धीन अविचार अधीन अदर इचार अधीन अंडर मितलब भूमी के नीचे तो भूमी के नीचे हिंदी में क्या बोलेंगे यहां पर भूमी हीन कहेंगे नहीं, भूमी रत नहीं, अदो भूमी नहीं, तो यहां पर क्या हो जागा सही, भूमी गत भूमी के नीचे, ठीक है, भूमी गत भूमी के, ऐसे ही सील मतलब क्या होता है यहां पर, सील क्या होती है मुद्रा उपनियम बाद या राज राज सहायता तो यहांपर Seel means Cobre आपका मुदरा थीक है सील जसकर यहां पर मुढ़्म sub see dispersed सबसेड़ को होगा और साय संथा रिचा किसे के तौर दीनाती है राज के द्वारे साहएता दीनाती उसे क्या कहते है करते हैं subsidy ऐसी next question के रहा है आपको तीजिड मिंस क्या कहते हैं बाद कहते हैं विबाद निविदा यादि COP only तो यहाँ पर sweet means क्यों होता है sweet means होता है आपका बाद भाद विवाद जो होता है उसी में कहते हैं बाद मिनड वोक्ड़े स्वीड सेच्ट को ना निकि किसो को अधिकारी को सस्पेंट कर दिया जाता है तो उसे क्या कहते है निलंबित करना निलंबित ये ही ये कालाबधी या टीक है तो जिससे सस्पेंट की या जाता है उसे क्या क्या कॉज़ता है निलंबित कर दिया गया है। 157 question कहा रहा है treeree का मतलब क्या होता है treereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereereeree कि इसके लिए हंधी सब्सक्राइब वोलेंगे आभरति उपक्रम अंतर्न होता राइं यह तो जू ट्रांसपर उन्तर का टैंडर टैंडर के हैं टैंडर किसे एति हैं ठींटर सेशन को क्या कहते हैं साल कहते हैं समर्पन कहते हैं यह सत्र तो सेशन मीन्स का हो जाता है आपका सत्र यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ठीक है सेशन मीन्स सत्र यह कह रहा है रिजाइन रिजाइन का हिंदी अर्थ बताना है मैं ठीक है तो रिजाइन का हिंदी अर्थ क्या हो जाएगा है आपर पद का त्याग करना अबरुद्ध पुनरुद्दार या संगत परशन ठीक है तो कोई रिजाइन देता है उससे क्या कहते हैं पद त्याग कर दिया उसने तो resign means क्या हो जाता है इसीदा सा अर्थ पद त्याग ठीक है अगला कुशन कहा रहा है कि आपको हिंदी बतानी है किसकी Rehabilation ठीक है Rehabilation इसका हिंदी तक अर्थ क्या होगा पद त्याग होगा अर्थ होगा पुनरुददार होगा यह संगत पर्शन ठीक है तो c option आपका क्या दे रखा है पुनरुददार ठीक है c option आपका दे रखा है पुनरुददार यहाँ पर Rehabilation का मतलब क्या हो जाएगा पुनरुदधार ऐसे ही relevant question relevant का मतलब कोई question चल दाला है यानि that तulle सकतें कि संगत जैसे गनिक इस टॉपिक पर बात कर रहा है अगर आप मूछ से टो उससे क्या कहें गिए relevant नहीं धी तो relevant कि मतलब होता है संवर बेले इस्मेंट का मतलब होता है संगत प्रशन ठीक है यह पर कह रहा है beep κάνुसिंस request का मतलब क्या होता है OK मैं दिनने का मतलब पूछा है तो अभया चान पूछा अभया च Mimi यह आर रहा है यहा आप का दिएवर्नियम और यह सितली करत होता है तो यहां पर रि रिक्षों का मतलब आपका यहां से सीधोगा क्या हो जाता है आधी याचक परी म Melissa molecules अभी हमे यह थे स्विशन आधी इसका मतलब भी सीधा अभी आचा की होता है ठीक है सेम बात है ऐसे समौक बीत करते है ऑसे आती करते है तो relieved को क्या कहेंगे relieved relieved ko क्या कहेंगे sitlikrat, padmukth, biniam या amul perivertan तो B option आपका क्या कहा रहा है pad mukth, relieved means pad mukth regulation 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 का मतलब क्या हो गया sitlikrat, padmukth, biniam या amul perivertan तो यहाँ पर regulation होता है उसका अर्थ होता है आपका बिनियम, बिनिमय, शोरी, बिनिमय, उसका क्या होता है, अर्थ, रिडायल, सोरी, रेडिकल चेंज़, रेडिकल चेंज़, रेडिकल चेंज़ का मतलब क्या होता है, रेडिकल चेंज़ का मतलब क्या होता है, सितली गरत, पदमुक्त, बिनियम या आमूल परिवर्तन, ट्क है तो जो रैडिकली चेंजेस मतलब आमूल परिवर्तनीय है चेंजस का परिवरतन और रेडिकल का मतलब आम धीलेट हैं मजा लेक्स्टोर्ट अब का है कि पेटिशनर का मतलब को था पेटिश्ट नर टिithm पुनश अभिरक्षा गिर्वी ठीक है तो जो पेटेशनर होता है उसका मतलब होता है आपका प्रार्थी प्रार्थी आपका सही अर्थ हो जाएगा ये पैटरोन का मतलब क्या होता है सनरक्षक दंडसाहिता अनुग्या प्रक्रिया ठीक है पैटरोन का मतलब क्या होता है यहा पीनल कोड उससे क्या कहते है सनरक्षक को कहते है परिक्रिया को कहते है दंड सहिता को कहते है अनिरनेट ठीक है तो यहाँ पर जो पीनल कोड होता है वो होता है दंड सहिता ठीक है पीनल कोड क्या होता है दंड सहिता पब्लिक सर्वेंट पब्लिक सर्वेंट ठीक है लोग सेवक यह जाएक टीक है तो यहां से जो जूसा हो जाए गें हो जाएगा यह चैनल कर分享 ऐसंट कि अनर Urban के वहां आपसे पूछा है ठीक है उल्ब का मतलब का है यह हो ता यहां है तो यहां पर श्वामी होता है अभिमत होता है प्रार्णती होता है यह मूलता है उनरP क्या होता है तो यहां पर जो सही आंसर हो जाए ऑनर मीज क्या होता है स्वामी होता है ऑनर मीज स्वामी होता है ऑर्डर आपको देना है ठीक है ऑर्डर दे रहा है कोई तो ऑर्डर को हिंदी में का कहेंगे ऑर्डर को आदेस कहेंगे प्रतिवादी कहेंगे गिरहिता कहेंगे अभी मत किएंगे ठीक है तो order का जो सही अーद्ट हो जाएगा आदेश ठीक है order का सही अर्ट क्या हो जाएगा आदेश I despair की भोद का मैंने अभी बताया था आपको सपत ओत को क्या कहते हैं सपत judgment judgment means क्या होता, निडे न्याएकणия करना या मत देना, ठीक है तो judgment का मतलब क्या होता है यहां से ने आना, judgment आना jail आपको सभी को पता है jail, jail का मतलब क्या हो गया है वो jail का मतलब वो हिंदी ही नहीं है ठीक है, यह इंगलिस में ही है तो ये वाला बी ऑप्शन नहीं होगा अपका आपका होगा कारागार ठीक है जेल को हिंदी में क्या कहते है कारागार ठीक है तो जज को हिंदी में क्या कहते है जज को आपको बताना है हिंदी में क्या कहते है तो जज मींस होता है आपका न्याया धीस ठीक है जज मींस आपका क्या होता है न्याया धीस ठीक है तो यह आपकी यूनिट से आपका मैं जो है यहां से उम्मीद दिया है कि आपका कोई भी कुश्चन पेपर से बाहर यहां से बाहर नहीं जाएगा ठीक है तो यहां पर इन सभी चीजों को आप अच्छे से तैयार करके जाएंगे और बढ़िया से इसको पढ़ लेंगे और इनिट थार्ड फॉर्ट फा